पहले हम discount वाले पॉइंट को थोड़ा समझ लेते हैं एक पार्ट में, तो फिर इसके बाद करेंगे। मैं यहाँ पे एक पेज ऐड कर लेता हूँ discount. यहाँ पे थोड़ा सा पॉइंट होता है जो ध्यान में देना होता है, यानी sir issue of debenture at discount. हमारे लॉ के अंदर, क्योंकि जितने भी हम अकाउंटिंग सीख रहे हैं अभी फिलहाल, वो है हमारा कंपनी, और कंपनी लॉ को फॉलो करते हुए अकाउंटिंग करते हैं। तो कंपनी लॉ के अंदर बावन तो कहता है कि भैया आप शेयर्स को प्रीमियम पे इशू करो, सेक्शन बावन, और सेक्शन तिरेपन कहता है कि भैया आप discount पे इशू नहीं कर सकते। लेकिन बावन के अंदर कहता है कि आप शेयर्स को इशू करो या डिबेंचर को इशू करो, किस पे, प्रीमियम पे। लेकिन सेक्शन तिरेपन कहता है कि आप सिर्फ और सिर्फ डिबेंचर को इशू कर सकते हो discount पे, इक्विटी शेयर को नहीं कर सकते। वहां पे एक तरीके से गवर्नमेंट ने, पहले था जब हमारा पुराना लॉ था, अभी दो हज़ार तेरह है कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह, अब तो चेंज ये भी हो जाएगा, काफी टाइम हो गया। इससे पहले था नाइनटीन फिफ्टी सिक्स, तब था discount पे इशू, लेकिन अब वो चीजें एलिमिनेट हटा दिया गया है शेयर्स को लेके, डिबेंचर को लेके अभी भी चल रहा है। तो सर discount का मायने क्या होता है, मतलब क्या होता है, शेयर्स में नहीं देखा तो इसलिए मैं इसे अलग से समझा रहा हूं आपको। मान लेते हैं कि मेरा एक डिबेंचर का, मान लो मेरे एक डिबेंचर का that is face value, और फेस वैल्यू सौ रुपए है। अगर हम सौ रुपए के डिबेंचर को सौ रुपए में ही पब्लिक को इशू कर देते हैं तो that is called at par. सौ रुपए के डिबेंचर को अगर हम सौ रुपए से एक्स्ट्रा पैसे पे एक सौ दस, एक सौ बीस, पाँच सौ, छह सौ उसे बोलते हैं एट प्रीमियम। और सौ रुपए के डिबेंचर को अगर मैं इससे लेस देन में इशू करूंगा, सर इससे लेस देन में अगर हम इशू करते हैं तो that is हमारा कॉल क्या करते हैं इसको सर, discount. मान लो मैंने नब्बे में अगर इशू किया तो इसको क्या बोलेंगे सर, आपने डिबेंचर इशू कर दिए किस पे, discount पे। और अगर हम बात करें कि सर सौ रुपए वाली चीज अगर हम एक सौ दस में इशू करते हैं तो जो यहाँ दस रुपए था उसको नाम क्या दिया था, सिक्योरिटी प्रीमियम। Security premium. और एक होता है कैपिटल रिजर्व। अगर आपने शेयर फोरफीचर किया तो शेयर फोरफीचर करते टाइम पे जो आपको बेनिफिट हुआ, तो जो भी बेनिफिट हुआ उसको कहां ट्रांसफर करते हो आप, कैपिटल रिजर्व इसलिए करते हैं क्योंकि ऐसा कोई भी प्रॉफिट जो कि हमारा रेगुलर नेचर का नहीं है, कभी कभी होता है, तो उसको हम कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर देते हैं। बेसिक सा सिंपल सा फंडा रहता है। और सिक्योरिटी प्रीमियम में भी एक्स्ट्रा पैसा लिया जाता है। तो लॉ ये कहता है कि आपने जब यहाँ पे फायदा हुआ था तो फायदे के टाइम पे आपने इसको बैलेंस शीट में दिखाया और बैलेंस शीट में क्रेडिट कर दिया आपने, और जब ये फायदा हुआ तो ये भी बैलेंस शीट में आपने दिखाया और बैलेंस शीट में क्या कर दिया आपने, क्रेडिट किया। याद होगा सिक्योरिटी प्रीमियम और capital reserve reserve and surplus का पार्ट होता है हमारा, दिखाया। तो सर अब यहां पे आपका जो दस रुपए का नुकसान हो रहा है, इस नुकसान को भी आपको दिखाना पड़ेगा, इस नुकसान को भी दिखाना पड़ेगा बैलेंस शीट में। एंट्री में तो दिखा दोगे लेकिन बैलेंस शीट में कहां दिखाओगे ये बताओ। तो ऐसे सिचुएशन में लॉ ने कहा इस लॉस को हम क्या करेंगे, जहां से फायदा हुआ था यहां से सब्सट्रैक्ट कर देंगे। यानी यहां अगर पैसा पड़ा है, अगर हमारे पास यहां पे पैसा है तो हम यहां से माइनस कर देंगे, अगर यहां पैसा है तो हम यहां से माइनस कर देंगे, अगर कहीं इन दोनों में से पैसा नहीं है तो प्रॉफिट एंड लॉस में से माइनस कर देंगे इस लॉस को। तो अब हमें इस दस रुपए को, हमारी सिंपल एंट्री होती है कि भैया पैसा आया और डिबेंचर दिया, बात खत्म। अब हमें एक एंट्री और करके दिखाना होगा, एक्स्ट्रा एंट्री, that is हमें discount को राइट ऑफ करने की एंट्री करनी पड़ेगी। और राइट ऑफ कहां से किया जाएगा discount को? discount राइट ऑफ सबसे पहले प्रायोरिटी पे आपको रखना है सर सिक्योरिटी प्रीमियम, नंबर दो आप रख सकते हो sir capital reserve, number three आप रख सकते हो फ्री रिजर्व, और free reserve that is profit and loss statement, statement profit and loss. यहां से राइट ऑफ करने का मतलब आपके पास ये पहले से पड़ा होगा, तो आप क्या करोगे, अगर ये बैलेंस शीट में लाइबिलिटी है इसका इस्तेमाल करोगे तो इसको डेबिट कर दोगे। जैसे सपोज that मैंने कैपिटल रिजर्व डेबिट कर दिया और हमारा लॉस जो है वो यहाँ आ जाएगा, लॉस ऑन इशू या discount ऑन इशू जो भी कह लो आप, ठीक है ना। राइट ऑफ करने के लिए हम इसका इस तरीके से इस्तेमाल करेंगे। तो आगे एंट्री करूंगा तो आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे फंडा क्या आया सर, discount को हमें राइट ऑफ करने की एक अलग से एंट्री करना पड़ेगा और discount राइट ऑफ हमेशा साल के एंड में होगा, इस बात का भी ध्यान रखना है आपको। चलिए सर अगला क्वेश्चन आ जाता है हमारे सामने, issue of debenture at discount.
Issue of debenture at discount क्या कहता है? Issue of debenture at discount के अंदर टीवी कंपोनेंट्स लिमिटेड दस हजार ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर, सौ रुपए का एक, पांच परसेंट discount. कहने का मतलब है भैया मैंने जो इशू किए हैं वो नंबर की बात करें तो दस हजार डिबेंचर इशू किए हैं और एक की कीमत सौ रुपए है, लेकिन मैं सौ में ना देके इसमें से discount कर दूंगा पांच परसेंट, पांच रुपए, यानी नाइन्टी फाइव रुपीज का मैं पब्लिक को इशू करूंगा, जिसमें से तीस मैं लूंगा कहां पे सर, तीस मैं लूंगा एप्लीकेशन के टाइम पे पैसा, पैंतालीस लूंगा मैं अलॉटमेंट पे, पैंतालीस लूंगा मैं अलॉटमेंट पे, बाकी बीस लूंगा मैं कहां पे, फाइनल या फर्स्ट कॉल कह लो। तो आप इन सभी को अगर ऐड करते हो तो इसका टोटल हंड्रेड नहीं होगा, नाइन्टी फाइव होगा। तो जैसे क्वेश्चन साइलेंट होता था तो हम हमेशा प्रीमियम यहाँ पे मानते थे, ऐसे ही discount यहाँ पे मानेंगे। That is आपका यहाँ पे डिबेंचर के अंदर पैसा जाएगा पचास रुपए और discount हुआ होगा हमारा कितने का, पांच, तो इसमें से माइनस करके तब पैंतालीस इसने एग्जामिनर ने यहाँ पे दिया होगा हमें। देखिए भाई समझ में आ रही है बात आपको। आगे कहता है show journal entry including of the cash assuming the instalment were duly also received. Balance sheet, bar bar balance sheet बोल रहा है तो बैलेंस शीट पे अभी नहीं जाएंगे, कोलेटरल सिक्योरिटी वाले पॉइंट में इकट्ठा ही कर लेंगे। चलिए सर फिर फटाफट से हम क्या कर ले सर, इसकी जर्नल एंट्री देख लें। क्वेश्चन तो लिख ही दिया तो इसको ज्यादा थोड़ा और बड़ा कर देते हैं ना। चलो पहली एंट्री हमारा जैसे नॉर्मली करते थे क्या sir, bank to debenture application, ठीक है, bank to debenture application. Now bank to debenture application is आपका पचास तीस रुपए इनटू में आपके नंबर दे रखे हैं यहाँ पे दस हजार, तो कितने हो गए, दस हजार है, ओके दस हजार, तीन लाख, तीन लाख।
ठीक है। अगली entry sir, debenture application to, कितने परसेंट डिबेंचर है? कई बार एग्जामिनर परसेंटेज नहीं देता डिबेंचर का, तो आपको सिंपली सिर्फ ये परसेंटेज डिबेंचर करके आगे बढ़ जाना है, ठीक है ना। बहुत बार नहीं देगा आपको। तीन लाख। किसी को पहली एंट्री में डाउट, ये तो वही चल रहा है सब कुछ। अगली एंट्री की हम बात करें तो क्या होगा sir, debenture allotment to to कितने परसेंट डिबेंचर है? अब यहां नुकसान है, यहां क्या है सर, लॉस है, तो हमें लॉस की जगह पे या दो वर्ड लिख सकते हैं, मैं पूरा बड़ा लिख देता हूं, या लिख सकता हूं मैं discount, या फिर से लिख सकता हूं इसकी जगह पे लॉस ऑन इशू। क्या issue of debenture. मैंने पूरे वर्ड लिख दिए यहाँ पे, दोनों में से एक ही लिखना है, या तो आपने discount लिखा या फिर लॉस। discount और लॉस का मतलब लगभग लगभग एक ही है कि हमारा डिबेंचर इशू करते टाइम पे हमारा नुकसान हो गया, इसलिए कई बार इसको loss on issue of debenture भी बोल देते हैं, और क्योंकि ये discount के नाम से है तो कई बार discount on issue of debenture भी बोल देते हैं। तो सर जो discount है यहाँ पे और टू में आ जाएगा हमारा कितने percent debenture, twelve percent debenture, twelve percent debenture. Sir debenture allotment में अब जो पैसा जाएगा that is आपका किससे जाएगा हमारा पैंतालीस से, तो पैंतालीस इंटू में दस, चार लाख, और यहाँ पे आ जाएगा हमारा पाँच यानी फिफ्टी थाउजेंड, और यहाँ आ जाएगा पाँच लाख। बस इतना पता होना चाहिए कि प्रीमियम क्रेडिट होता है, discount डेबिट हो जाता है। अगली एंट्री बैंक में पेमेंट आएगी, बैंक टू डिबेंचर अलॉटमेंट, कितने पैसे आएंगे अलॉटमेंट, चार लाख पचास हजार, फोर फाइव। फाइनल कॉल की एंट्री मान लें, शेयर लिख रहा था मैं अभी, debenture final call to sir twelve percent debenture. यहां पे कैश बुक नहीं बोला है, इसलिए हम cash के ट्रांजैक्शन को करेंगे। पिछले सवाल में कैश बुक बोला हुआ था, ठीक है। तो लास्ट है हमारा कितने, बीस, that is दो लाख। और अगली entry bank to debenture final call, ये हो जाएगा हमारा दो लाख। अब हमें जो discount है वो रिटर्न ऑफ करना है। कई बार बहुत सारे बुक में और बहुत सारे राइटर का ये कहना होता है कि अगर हमारे पास पहले से रिजर्व, सिक्योरिटी प्रीमियम या फिर हमारा कैपिटल रिजर्व दिखेगा तो ही हम discount को राइट ऑफ करेंगे, नहीं तो हम ये अजम्पशन ले लेंगे कि हमारे पास है नहीं तो हमने नहीं किया। बहुत बार ये लिखा होता है बाकायदा नोट में, लेकिन मैं मान रहा हूं, मैं थोड़ा एड ऑन कर देता हूं कि जी भैया मेरे पास तो कैपिटल रिजर्व है, that is बीस हजार रुपए का। मैंने बोल दिया मेरे पास कैपिटल रिजर्व कितने का है, इसी क्वेश्चन में एड ऑन कर दिया बीस का। अब हमें discount राइट ऑफ करना होगा। अगर नहीं भी लिखा है तो आप नोट राइट ऑफ कर देना और नोट में डाल देना अज्यूम के कंपनी के पास सरप्लस पैसा पहले से है। तो अब कैसे करेंगे सर, देखो यहाँ पे डेबिट था तो राइट ऑफ करने के लिए इसको क्रेडिट करना होगा। तो क्या करोगे sir, capital reserve account debit to discount on issue. Sir इसका बीइंग तो नहीं लिखवाया आपने, इसका बीइंग होगा being discount on debenture written off या राइट ऑफ कर लो जी। discount वाला कॉन्सेप्ट भी हो गया खत्म, यानी हमने तीन टॉपिक सिंपल पार्ट एकदम खत्म हो गया हमारा, आधे घंटे के अंदर सिंपल पार्ट पूरा खत्म। आधे घंटे हो गए, ज्यादा हो गए शायद थोड़ा, हाँ एक घंटा, चलो कोई बात नहीं। बट सर कैपिटल रिजर्व में बीस हजार थे, discount क्रेडिट का मतलब जो डेबिट किया ये खत्म हो गया। कैपिटल रिजर्व डेबिट का मतलब हमारे पास पैसा जो पड़ा हुआ था उसको हमने लेके इस्तेमाल कर लिया। अगर आपके ये लाइबिलिटी में है और अगर आप इसका यूज करोगे तो हमेशा आपको लाइबिलिटी को कम करने के लिए डेबिट करना होगा, तो इसलिए मैंने यहाँ पे डेबिट कर दिया कैपिटल रिजर्व। अच्छा मैं बच्चे कह रहे हैं सर बीस हजार ही है, मैं गलती से इसको लिख दिया, मैं पचास कर देता हूँ। ओके अब ओके है, ठीक है अब ओके है, पचास कर दिया। बुक में एंट्री नहीं दी, नोट डाल दिया होगा, ठीक है। एंट्री अब किसी में दे रहे हैं, दिखाओ प्रोग्राम वालों में किससे किया है। वहां स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस से कर दिया होगा क्योंकि हमारे पास है नहीं। हाँ स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस और ये दिखा दिया, ठीक है ना। तो देखो अलग एक ही राइटर है, ऑनर्स और प्रोग्राम, प्रोग्राम वाली बुक में मैं बच्चे कह रहे हैं कि है और ऑनर्स में नोट दे रखा है, तो फर्क नहीं पड़ता। मैंने तो कॉन्सेप्ट बता दिया, आप हमेशा करके चलिए इसको।
अगले टॉपिक पे चलें, बताइए कोई डाउट क्लियर है यहां तक?